हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई में कंप्लीटली व्यस्त होंगे। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है R.N. Education Foundation में, जहां पे आज हम स्टार्ट करने वाले हैं application of heating effect of electric current, जिसमें आज सबसे पहला टॉपिक होने वाला है Electric Iron। इस वीडियो में हम जानेंगे Electric Iron कैसे वर्क करता है और इलेक्ट्रिक वायर, Electric Iron के कंप्लीटली प्रोसीजर को अच्छी तरीके से देखेंगे और हमको थ्री डी एनिमेशन के थ्रू क्लियर कराएंगे एक्चुअल में दिखता कैसे है आपका Electric Iron। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे टाइम वेस्ट के हुए अपना क्या Electric Iron। और सबसे पहले आपके सामने हेडिंग दिख रहा है क्या? सबसे पहले आपके सामने जो हेडिंग दिखी वो है practical application of heating effect of electric current, जिसमें सबसे पहला है क्या? Electric Iron। Electric Iron को ध्यान से पढ़िएगा, सबसे पहले पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं क्या है इसका application. Electric iron is an iron, the upper part is grooved. In this groove a coil is placed. Mica as a insulator is placed between the metal part and the coil so that there is no electric connection between them, mica and the bad conductor of electricity, but it is a good conductor of heat. Due to the flow of current through the coil, it becomes heated, the and the heating transferred to the metal part through the mica. Finally, the metal part becomes heated. Iron is used with the heating effect of electric current. देखो, मैं आपको अभी दिखाने की कोशिश करता हूं Electric Iron को, तो उससे आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। ये रहा आपका Electric Iron। क्या रहा आपका Electric Iron? इस Electric Iron में आपको एक चीज दिख रही होगी, ठीक है, दिखा रहा हूं। इस Electric Iron में आपको ये नीचे वाला पार्ट दिख रहा है, नीचे वाला पार्ट, ऊपर वाला फाइबर है क्या, ताकि आपका ये जो हीट हो उसमें ना पहुंच पाए, ताकि हमारा हाथ ना जल सके। ये नीचे वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है, नीचे वाला पार्ट, इसको बोलते हैं, ये ये आपका है किसका, ये आपका बना है, ये जो आपका बना है वो बना है आयरन से। किससे बना है? आयरन से। ये वाला पार्ट ये क्या करेगा, ये हीट का बहुत ज्यादा अच्छा कंडक्टर है। अच्छा कंडक्टर तो नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ हीट को आपके सरफेस से पहुंचाएगा ये जो Electric Iron। लेकिन इसके अंदर एक कॉइल लगी होती है, कॉइल कुछ इस शेप की होती है। किस शेप की? ऐसे एक कॉइल बनी होती है, ठीक है, ऐसे एक कॉइल बनी होती है।
ये कॉइल जो होती है वो ऊपर लगी होती है एक माइका के सरफेस के ऊपर, माइका के सरफेस के ऊपर। माइका मीन्स एक पत्थर का टाइप का एक स्ट्रक्चर होता है, पत्थर की तरह दिखेगा आपको, वो माइका बोला जाता है उसको। उसके ऊपर एक कॉइल रखी रहती है जिसमें हम करंट को फ्लो ऐसे कराएँगे, दो वायर रहेगा। यहाँ से हम एक पोल को जोड़ देंगे प्लस को, यहाँ से जोड़ देंगे एक नेगेटिव को। जब इसमें करंट जाएगा तो इसकी रेजिस्टिविटी बहुत, रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा हाई रहता है, और जब रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा हाई रहता है तो जितना ज़्यादा करंट फ्लो कराएँगे उतना ज़्यादा ये इसमें हीट प्रोड्यूस होगा। अब तो हीट प्रोड्यूस होगा। अगर हमने ये माइका ना लगाया होता बीच में और नीचे आयरन का सरफेस होता है, जो हमने अभी दिखाया, ये आयरन का सरफेस लगा होता है नीचे। ये आयरन के सरफेस और कॉइल के बीच, ये तो अपना है कॉइल, क्या है कॉइल, और ये नीचे है आयरन, ठीक है। कॉइल और आयरन के बीच हमने माइका इसलिए शिफ्ट किया है क्योंकि माइका जो है वो good conductor of electricity, good conductor of heat है, लेकिन बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो हो ही नहीं पाता। तो यहाँ से जो कॉइल में हम हमने करंट को फ्लो कराया है तो वो वहाँ पे नीचे नहीं जा पाता, कहाँ पे, आयरन पे। तो हम देखो जब हम टच करते हैं Electric Iron को टच करते हैं कि छूने के लिए भी हीट हुआ है कि नहीं हुआ है, तो वहाँ पे हमें करंट नहीं लगता, क्योंकि क्योंकि उसके बीच में हमने माइका रखा हुआ होता है। माइका जो है वो हीट को तो अपने अंदर से जाने देता है लेकिन करंट को अपने अंदर से नहीं जाने देता। ये माइका इसलिए लगाया जाता है। और यही माइका तो देखा जाए तो यही ज़्यादा वेट भी होता है माइका का जो हमने लगाते हैं, ठीक है। अगर किसी किसी प्रेस में बहुत ज़्यादा लगता लगा होता है, नहीं तो अच्छा और प्रेस में ये ज़्यादा भारी बना देते हैं जो आयरन है, ठीक है। चलो अब ये जो नीचे आयरन का सरफेस लगा है, ये वाला, ये वाला मोटा होता है, है ना, मोटा होता है ये वाला। एक्चुअल में यही तो मेन हीट करता है, यही तो गर्म होता है पूरा पूरा। और ये तो ऊपर वाला बॉडी है, इसके ऊपर ही ये सारा ये ऊपर का सारा टर्मिनोलॉजी इसी के ऊपर रखा होता है, मतलब इतनी चीजें। नीचे वाला मैं बता रहा हूँ, ये वाला जो है ये यही वाला पार्ट है, और ये जो ऊपर है कौन सा, कॉइल और माइका इसी के ऊपर रखा गया है और उसको ऊपर से ढक दिया गया है, ऊपर से ढक दिया गया है एक फाइबर के पार्ट से। अच्छा, ये जो घूम रहा है सर ये क्या है? ये आपके करंट को कंट्रोल करता है। अगर हमें जो प्रेस है उसको ज़्यादा हीट करना है तो हम इसको घुमाएँगे और कम करेंगे, क्या करेंगे, घुमाएँगे और बढ़ाएँगे, है ना, ठीक है। तो जब हम इसको घुमाएँगे बढ़ाएँगे तो क्या कर, देखो ये जो पार्ट है ये वाला, ये जो घूम रहा है, इसको जब हम मैक्सिमम कर देंगे तो हमारा जो हीट होगा वो, सॉरी, जो प्रेस होगा वो ज़्यादा हीट हो जाएगा, और जब कम करेंगे तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फ्लो को कम करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक प्रेस कम हीट होगा। तो मतलब ये साफ साफ बता रहा है कि भैया जब हम करंट को बढ़ाएँगे तो हीट बढ़ रही है, और जब हम करंट को घटाएँगे तो हीट घट रही है। ये तो हुआ अपना application of electric press. I hope आपको समझ में आया होगा। और हाँ, जिन बच्चों को इसमें कोई दिक्कत हो वो जाके सबसे पहले एनसीईआरटी पढ़ा लें, एनसीईआरटी से उसका बेसिक क्लियर हो जाएगा, तो उनको ये वीडियो ज़्यादा अच्छी लगेगी। और इसमें कुछ खास है ही नहीं। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं इलेक्ट्रिक फ्यूज़, जो कि आपके बड़े-बड़े घरों में लगाए जाते हैं। इलेक्ट्रिक फ्यूज़ क्या वर्क करते हैं, इलेक्ट्रिक फ्यूज़ का प्रोसीजर क्या है, क्यों लगाए जाते हैं इलेक्ट्रिक फ्यूज़, इलेक्ट्रिक फ्यूज़ किसके किससे मिलकर बने होते हैं, इलेक्ट्रिक फ्यूज़ क्यों, क्यों सर्किट में ही लगाए जाते हैं, क्या वो हमारे घर में जो लगे अप्लायंसेस है उसको बचा सकते हैं, वाकई में कि नहीं बचा सकते? तो इन सब के बारे में जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताया करिए भाई, क्योंकि आपके रिस्पॉन्स से ही हमें पता चलता है कि यहाँ पे कंटेंट सही डिलीवर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो हमने क्या देखा कि जब Electric Iron होता है उसमें दो एक कॉइल लगी होती है, कॉइल को कॉइल की जो रेजिस्टेंस होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, जिससे उसमें जब हम करंट का फ्लो कराते हैं तो वो उसमें हीट प्रोड्यूस होता है, क्योंकि रेजिस्टेंस is directly proportional to, क्योंकि heat is the directly proportional to resistance. जब जब रेजिस्टेंस बढ़ेगा तैसे तैसे हीट बढ़ेगी, और जब जैसे जैसे हीट बढ़ेगी वैसे वैसे आपका इलेक्ट्रिक प्रेस गर्म होता चला जाएगा। उसी प्रिंसिपल पे हम अपने घर पे जो कपड़े प्रेस करते हैं, मम्मी व पापा करते हैं, वो इसी प्रिंसिपल पे वर्क करता है। माइका का काम क्या है? माइका काम यह है कि वो कंडक्टर नहीं है किसका, करंट का, लेकिन वो अच्छा कंडक्टर है हीट का। तो वो हीट को अपने अंदर से जाने देता है, तो इससे अपना आयरन जो नीचे प्लेट होती है आयरन की वो गर्म हो जाती है, अदरवाइज और करंट का फ्लो नहीं हो पाता, जिससे हमें करंट नहीं लगता। तो ये सब हुआ अपना क्या, पूरा इलेक्ट्रिक प्रेस। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो भाई, वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दिए जो बच्चे नए हो, और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुभ रात्रि, जय हिंद, बाय बाय।